नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET की तैयारियां अगर आप भी कर रहे हैं तो ये वाला वीडियो आपके लिए ही है। और इसमें हम जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं देखिए उनको डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले हमने सिक्सटी क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए थे। तो अगर आपने अभी तक वो वाले पहले के दो वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो आप एक बार उनको भी विजिट कर लीजिए, जिसमें हमने पहले के जो साठ क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस कर लिया था और साठ से भी कुछ एक ज़्यादा क्वेश्चन उनसे और भी बनेंगे और उसकी एक्सप्लेनेशन के साथ, तो आप उनको एक बार देख के अपनी तैयारियों को और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। तो आज हम देखेंगे इकसठ से लेकर के नब्बे तक के जितने भी प्रश्न इसमें रहने वाले हैं उनके बारे में। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा व्याकरण से संबंधित प्रश्न भी रखे गए हैं, तो थोड़ा सा हम इसको देख लेते हैं और बाकी जो चीज़ें लिटरेचर वाली हैं उनको भी हम करते रहेंगे साथ साथ में। यहाँ पर लिखा गया है देखिए, मत, तक, तो, अभी इत्यादि जो शब्द हैं वे व्याकरण की दृष्टि से क्या कहलाते हैं। देखिए ये जो शब्द हैं इनको हम कहते हैं निपात शब्द। सिंपल सी बात है, निपात। देखिए निपात जो है ये शब्दों के भेद के अंतर्गत आने वाली एक चीज़ है, तो आपने इसको भी थोड़ा सा याद रखना है। कभी कभार जो आपको इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है तो आपको सिंपली यहाँ पर याद रखना है कि जो निपात शब्द होते हैं वो आखिर में होते क्या हैं, क्योंकि कभी कभार अगर आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जाएगा तो, तो फिर उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा कि निपात जो है वो क्या है और इसके कितने भेद हैं। देखिए अगर निपात के भेदों की हम बात करें तो निपात के भेद आपको पहले पहले याद रखने के इसके कितने भेद हैं, नौ भेद होते हैं। और दूसरी चीज़ है कि निपात की अगर आपको परिभाषा पूछा जाए तो उसमें क्या होता है, मतलब ऐसे अवयव जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या क्रिया विशेषण के साथ जो प्रयोग में लाए जाते हैं और उस पर वो क्या करते हैं, एक दूसरे से बल देने, सीमित करने या दूसरों के साथ मिलाने का जो काम करते हैं एक शब्द को दूसरे शब्द के साथ। देखिए एक बार फिर से देख लीजिए, निपात शब्द क्या होते हैं, ऐसे शब्द जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या फिर आपकी जो क्रिया विशेषण है उनके साथ प्रयुक्त होकर उन पर क्या कर देते हैं, वो या तो बल देते हैं या उसे सीमित करते हैं या फिर दूसरों के साथ मिलाने का काम करते हैं। जैसे मत है ना, ये क्या कर रहा है, एक मतलब एक विशेष बल दे रहा है ना, मत कर। जैसे हम बोलते हैं कि यह काम मत कीजिए, तो मत मत से आपको क्या लग रहा है, एक विशेष बल देने की बात यहाँ पर हो रही है। जैसे तक, ठीक है, रात के दस बजे तक ही, ठीक है, तो इस तरीके से आपने यहाँ पर याद रखना है। अभी, ठीक है, ये शब्द क्या रहे होंगे, ये हमारे निपात शब्द हो जाएंगे। तो निपात मैंने आपको बता दिया कि क्या रहता है, है ना, तो इसको ध्यान रखना है। इसके भेद भी कई बार पूछे जाते हैं तो इनको भी आप याद रखिए। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, अरे अभी नहीं और इंतजार करो। तो इस वाक्य में रेखांकित शब्द अरे था, वो मैं यहाँ रेखांकित करना इसको भूल गया था। तो अरे शब्द क्या है यहाँ पर, देखिए जो भी आपके विस्मयादि बोधक शब्द रहते हैं वो क्या कहलाते हैं, रेखांकित कहलाते हैं। या फिर आपके जो समुच्चय बोधक हैं या फिर आपके जो योजक हैं, जैसे और हो गया, दूसरा हो गया, आ, मतलब अन्य जो शब्द हो गए। <clears throat> या हो गया, अथवा हो गया, चाय हो गया, ये क्या आ जाते हैं आपके, ये रहेंगे आपके इसमें जो आपके अवयव होते हैं, अव्यय जिसको हम अविकारी शब्द भी कहते हैं, जो बदलते नहीं हैं, ठीक है। तो इनको आपने ध्यान रखना है। निपात हमने देख लिया। उपसर्ग और प्रत्यय आपको ऑलरेडी आ जाते हैं जो पहले होते हैं, है ना, शुरुआत में जो लग जाता है वो उपसर्ग होता है। ऐसे शब्दांश जो शब्द के आरंभ में जुड़कर शब्द में परिवर्तन कर दे उसको हम उपसर्ग कहते हैं, और प्रत्यय जो है वो आखिर में लगता है जिसको हम प्रत्यय कहते हैं कि ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में बदलाव करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट शब्द है यहाँ पर देखिए, कौन सा शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है ये। देखिए, आत्मा, परमात्मा, यमराज ये तो नहीं होंगे, तो इनमें सिर्फ जो प्राण है ये हमेशा आ, क्या है, बहुवचन में। जैसे हम कहते हैं कि उसके प्राण निकल गए, तो प्राण निकल गया नहीं हम बोलते, है ना, प्राण चले गए, है ना। इस तरीके से आप याद रखेंगे कि यहाँ पर ये हमेशा क्या है, बहुवचन में ही प्रयुक्त होने वाला शब्द है। इसके अलावा आंसू भी है देखना, ये भी आपका क्या रहेगा, बहुवचन में प्रयुक्त होगा। और ऐसे अगर आपके पास और शब्द हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे शब्द हैं जो हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होते हैं, और ये प्रश्न आपको बार-बार पूछा जाता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। देखिए, हिंदी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस मनाया जाता है 14 सितंबर को, ये हम सब लोग जानते हैं। अगर विश्व हिंदी दिवस की बात की जाए तो ये आपको मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में जाके कि विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है। चलिए, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं और ये सीरीज़ हमारी लगातार यूं ही चलती रहेगी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। और ये प्रश्न I think मैं 100% दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर एक परीक्षा छोड़ के दूसरी परीक्षा में बार बार ये प्रश्न पूछा जाता रहता है, चाहे वो परीक्षा कोई भी क्यों ना हो। यूजीसी नेट में भी आपने देखा होगा इस प्रश्न को बहुत बार पूछा गया है। आप चाहे एलटी टेट की बात करिए, एलटी कमीशन की बात कीजिए, ये वाला प्रश्न हमें जरूर देखने को मिलता ही मिलता है। तो इसका आंसर सिंपल ही होगा तीन सौ तैंतालीस एक, जबकि तीन सौ तैंतालीस दो में आप ये कहेगा कि ये कुछ टाइम के लिए आपका क्या रहेगा कि जो 10 वर्ष के लिए इसमें एक हिंदी में ही काम काज होता रहेगा, अंग्रेजी में सॉरी, उसके बाद हिंदी में, लेकिन वो आज की डेट में भी अंग्रेजी में ही होता रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखनी थी आपको। तीन सौ इकतालीसवां अनुच्छेद इसमें होना ही नहीं था। 344 जो है वो आप सब लोग जानते हैं कि राजभाषा अधिनियम वगैरह से संबंधित जो रहा है, ठीक है। तो सारे के सारे ये अनुच्छेद भी आपको याद रखने हैं थोड़े से, लेकिन अक्सर आपको यही वाला प्रश्न यहाँ पर पूछा जाता है। किस मुगल बादशाह ने बिहारी को अपना दरबारी कवि बनाया? तो यहाँ पर जो शाहजहां थे इनको बनाया गया था। नेक्स्ट है गिरिधर कविराय हिंदी साहित्य की दृष्टि से किस काल के कवि हैं? देखिए गिरिधर कविराय ये रीतिकाल के कवियों में आते हैं, रीतिकाल कालीन नीति कवियों के अंतर्गत, ये आपको ध्यान रखना है। कुछ एक प्रश्न ऐसे प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं कि काल विशेष के जो रचनाकार हैं उनके बारे में आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा आपने प्रत्येक युग के जो, चाहे वो सूफी कवि हो, चाहे संत कवि हो, चाहे राम कवि हो, चाहे कृष्ण कवि हो, चाहे रीतिकालीन कवि हो, रीति सिद्ध हो, रीतिबद्ध हो या रीति मुक्त हो, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ये रीति मुक्त है, रीति सिद्ध है या रीति बद्ध है। तो ये रीति ना सिद्ध है, ना मुक्त है, ना रीति बद्ध है, बल्कि ये रीति इत्र में आ जाएगा अगर आपको इस तरीके से इसको पूछा जाएगा। रीति इत्र मतलब जो रीति से परे है। ठीक है, रीतिकालीन नीति कवियों में इनका नाम हम लेते हैं। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी थी। ओके, नेक्स्ट आता है देखिए सुजान नर्तकी का संबंध किस कवि से जोड़ा जाता है। तो ये वाला प्रश्न तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है। देखिए सुजान नर्तकी का जो संबंध है किस कवि से जोड़ा जाता है, हम सब लोग जानते हैं घनानंद। ठीक है, घनानंद जो है इससे प्रेम करते थे जो सुजान रही, ये गणिका थी एंड इसने घनानंद के साथ जाने से इनकार कर दिया था। और ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, घनानंद को जब देश निकाला दे दिया गया था, जब ये राजा की ओर मुंह करके बैठ गाता है, ना गाते हुए सुजान की ओर मुंह करते हुए गाता रहता है, तो इस पर जब इसको देश निकाला दे दिया जाता है तब ये सुजान से कहता है कि वो उसके साथ चले, लेकिन वो ऐसा करने से इनकार कर देती है और जो घनानंद वहाँ से चले जाते हैं और उनका जो सुजान का प्रेम है वो फिर ईश्वरीय प्रेम में तब्दील हो जाता है और वे निम्बारक संप्रदाय में दीक्षित हो जाते हैं वृंदावन में जाकर के। ये वाला प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है कि वृंदावन में जाने के पश्चात घनानंद किस संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे, तो निम्बारक संप्रदाय में ये दीक्षित हो गए थे। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, हिंदी साहित्य के प्रथम काल को बीजवपन काल किसने कहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखना, आदिकाल के नामकरण से संबंधित आपको प्रश्न लगातार पूछे जाते हैं, तो इस प्रश्न को आपने बहुत ही अच्छे तरीके से और बारीकी से इसको याद रखना है कि हिंदी साहित्य का जो प्रारंभिक काल रहा या प्रथम काल जिसको कह रहे हैं वो बीजवपन काल। तो ये हम सब लोग जानते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा था ये बीजवपन काल है कि बीजारोपण हो गया यहाँ पर आपके साहित्य का। लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल यहाँ से याद रखना है, इन्होंने इसको वीर गाथा काल नाम की संज्ञा दी थी, जबकि डॉक्टर रामकुमार वर्मा जो रहे हैं इन्होंने इसको संधि काल और चारण काल दो नाम दिए थे। अगर सिंपली चारण काल पूछा जाए तो जॉर्ज ग्रियर्सन हो जाएगा, अगर चारण काल के साथ संधि काल भी जोड़ दिया जाएगा तो रामकुमार वर्मा हो जाएगा। और राहुल सांकृत्यायन, राहुल सांकृत्यायन ने इसको क्या काल कहा था, इसने सिद्ध सामंत काल संज्ञा इसको दी थी। जितने भी यहाँ पर चार नाम है देखना, चारों ही नाम बहुत महत्वपूर्ण है और इनसे आपको प्रश्न बार बार पूछे जाते रहते हैं, तो इसलिए आदिकाल के नामकरण से संबंधित जो भी प्रश्न बनता है उसको आप बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखें। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही इसको आदिकाल कहा था और उसने आदिकाल के साथ साथ आपको याद रखना है कि उसने उसको विचारों के मंथन का काल भी कहा और साथ ही साथ उसने बोला कि आदिकाल जो है अत्यंत विरोधी एवं व्याघातों का काल रहा है। उसने हिंदी साहित्य का आदिकाल शीर्षक से एक महत्वपूर्ण ग्रंथ भी लिखा था हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। वो वाला प्रश्न भी आपके लिए जरूर बनता ही बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, देखिए रामानुजाचार्य का दार्शनिक मत क्या था। तो सिंपल सा प्रश्न है ये। यहां से जितने भी ये जो चार चीज़ें रही हैं, चाहे वो आपका श्री संप्रदाय रहा हो, चाहे आपका ब्रह्म संप्रदाय रहा हो, निम्बार्क संप्रदाय रहा हो, या फिर आपका रुद्र संप्रदाय रहा हो, इन चारों का जो सिद्धांत है, जो दर्शन है, वो ज़रूर पूछे जाएंगे। इनके जो प्रवर्तक हैं वो ज़रूर आपको पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आता है रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य का जो दार्शनिक मत था वो था विशिष्टाद्वैतवाद, और इनका जो संप्रदाय रहा वो रहा श्री संप्रदाय, ये आपको याद रखना था। फिर आता है अद्वैतवाद। अद्वैतवाद शंकराचार्य, सॉरी द्वैताद्वैत है। देखिए यहाँ पर ये निम्बार्काचार्य का आता है। निम्बार्काचार्य का जो सिद्धांत रहा, दार्शनिक मत रहा द्वैता द्वैतवाद, और इसमें आपको याद रखना है कि जो आपका इनका जो संप्रदाय रहा, कौन सा संप्रदाय इसके अंतर्गत आता है, तो निम्बार्क संप्रदाय आता है, जिसको सनक आदि संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है, और कुमार संप्रदाय के साथ साथ उसको हंस संप्रदाय भी कहा जाता है, जो आपके निम्बार्काचार्य रहे उनके लिए। शंकराचार्य का आ जाता है अद्वैतवाद, ये आपको ध्यान रखना है, शंकराचार्य का अद्वैतवाद। और लास्ट में द्वैतवाद जो ब्रह्म संप्रदाय के अंतर्गत आता है, जिसके जो मध्वाचार्य रहे प्रवर्तक, ठीक है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जबकि शुद्धाद्वैतवाद एक और चीज आती है जिसके अंतर्गत रुद्र संप्रदाय आता है, और उसके जो प्रवर्तक रहे पहले पहल उसमें जो आपका विष्णु स्वामी रहेंगे, और दूसरे नंबर पर आपके जो ये वल्लभाचार्य रहेंगे, ठीक है, उसको भी आप याद रखें, वहां से भी प्रश्न बनता है देखना, तो ये ध्यान रखना है। यहाँ वाला ये वाला प्रश्न जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आगे देखते हैं, भक्तिकालीन किस काव्यधारा के प्रबंध काव्य नायिका प्रधान हैं। देखिए यहाँ पर बहुत ही आसान सा ये प्रश्न है, और इन प्रश्नों को सबको, जितनी भी चीज़ें यहाँ पर, जितने भी प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं, उन सबको हमने सही तरीके से, अच्छे तरीके से इनको डिस्कस किया हुआ है। तो सिंपल सी चीज़ यहाँ पर थी कि जो सूफी काव्य रहता है इसमें क्या रहा, जो नायिका प्रधान काव्य है। आप देखेंगे मधुमालती नायिका के नाम से, चित्रावली नायिका के नाम से, पद्मावती नायिका के नाम से, सत्यवती कथा नायिका के नाम से, ठीक है। तो जितनी भी रचनाएं हैं, अधिकतर रचनाएं जो मिलेंगी हमें वो किस तरीके की मिलेंगी, नायिका प्रधान ही मिलती हैं, है ना, और उनका नामकरण भी नायिका के नामकरण के आधार पर ही किया गया है, ठीक है। कुछ एक आती है जैसे अनुराग बांसुरी आती है नूर मोहम्मद की, है ना, वो आपको थोड़ा सा याद रखनी है कि कुछ एक अपवाद वो हमेशा हर जगह रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन अधिकतर जो काव्य है वो यहाँ पर नायिका प्रधान ही रहेगा। और दूसरी चीज़ हमेशा कई बार पूछी जाती है देखना कि सूफी संप्रदाय में या सूफी काव्य में जो ईश्वर है वो किस रूप में है, वो जो प्रेमिका के रूप में चित्रित किया गया है, जबकि संत काव्यधारा में वो एक प्रेमी के रूप में चित्रित है, ठीक है। ये चीज़ भी आपको यहाँ ध्यान में रखनी है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए बच्चों की किस मासिक पत्रिका का संपादन सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने किया था। तो यहाँ पर सिंपल सा आंसर था इसका कि जो पराग पत्रिका रही इसका संपादन जो है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने किया था। जबकि यहाँ पर जो दिनमान रही है देखना, इसके जो है रघुवीर सहाय, ये नाम आपको याद रखना है, ठीक है। दिनमान के रघुवीर सहाय और पराग के सर्वेश्वर दयाल सक्सेना एंड नेक्स्ट देखते हैं हम, इसके बाद दो नाम और हैं। देखिए सरस्वती पत्रिका है, ये आप सब लोग जानते हैं, इसको बताने की जरूरत आपको बिल्कुल भी नहीं है। माधुरी पत्रिका ये दुलारेलाल भार्गव, ठीक है, इसको आपने याद रखना है, दुलारेलाल भार्गव ने इसका संपादन किया था। फिर आता है लाला श्रीनिवास दास द्वारा लिखा उनका पहला उपन्यास कौन सा रहा है। तो यहाँ पर जितने भी उपन्यास हैं देखिए ये आपको ध्यान में रखने हैं। लाला श्रीनिवास दास से संबंधित प्रश्न पूछा गया है और इनका उपन्यास जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है, ये परीक्षा गुरु जो उपन्यास रहा है। परीक्षा गुरु उपन्यास अंग्रेजी ढंग का पहला मौलिक उपन्यास माना जाता है, ये चीज़ भी आपको याद रखनी थी इनके बारे में, बहुत ही ज़रूरी उपन्यास है देखना ये वाला, इसको भूलना नहीं है आपको। परीक्षा गुरु अठारह सौ बयासी की ये रचना रही है एंड अठारह सौ बयासी। एंड दूसरी चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पर ये जो परीक्षा गुरु उपन्यास रहा है ये किस तरीके का उपन्यास है, ये चीज़ भी आपको कई बार पूछी जाती है, तो इसको आप थोड़ा सा याद रखें कि ये एक सामाजिक उपन्यास आता है, क्योंकि जो प्रेमचंद पूर्व युगीन के उपन्यास रहे हैं वो ज़्यादातर कुछ एक सामाजिक रहे हैं। अगर वहाँ पर हम बात करें दूसरे तरीके से उपन्यास कैसे रचे गए, तो वहाँ पर जो आपके ये ऐतिहासिक उपन्यास भी रचे गए हैं, जिसमें प्रमुख नाम आता है किशोरीलाल गोस्वामी का, लेकिन इसके अलावा और कोई भी ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम वहाँ पर नहीं हुआ। इसके साथ ही साथ तीसरे आते हैं घटनात्मक प्रधान जो उपन्यास जो प्रेमचंद पूर्व युग में रचे गए हैं, उनके बारे में भी आपको याद रखना है, जिसमें तिलिस्मी अयारी, जासूसी और प्रमुख घटना प्रधान उपन्यास और माने जाते हैं। ठीक है, तो तीन तरीके के उपन्यास यहाँ पर आपको ध्यान में रखने हैं। ओके, इसके अलावा यहाँ पर परख है, देखिए ये जैनेन्द्र कुमार का उपन्यास है, इसको आपने याद रखना है। कंकाल आप सब लोग जानते हैं, जयशंकर प्रसाद का उपन्यास रहा है। और सौ अजान एक सुजान, ये प्रथम चरित्र प्रधान उपन्यास माना जाता है, इसको देखना, पहला चरित्र प्रधान उपन्यास हिंदी का, और ये रहेगा बालकृष्ण भट्ट का उपन्यास। ठीक है, इसके बारे में भी आप याद रखें। तो प्रेमचंद पूर्व युग से आपको एक आधा जो प्रश्न है ये जरूर बनता ही रहता है, इसको भी साथ साथ में ध्यान में रखना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, विराटा की पद्मिनी किसकी रचना है? तो ये वृंदावन लाल वर्मा का उपन्यास ये रहा है, इसको आपने याद रखना है। वृंदावन लाल वर्मा किस प्रकार के उपन्यासकार रहे हैं, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आपको सिंपली इसका याद रखना है कि वृंदावन लाल वर्मा जो है एक ऐतिहासिक उपन्यासकार रहे हैं, इसके बारे में भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। Acharya Chatursen Shastri very very important है ये वाला उपन्यासकार देखना, इसके बारे में आपको प्रश्न जरूर पूछे जाते रहते हैं। चतुरसेन शास्त्री की जो प्रसिद्ध रचनाएं जैसे हृदय की परख, हृदय की प्यास, अमर अभिलाषा, वैशाली की नगरवधु, है ना, ये इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास रहे हैं। प्रेमचंद के आप सब लोग जानते ही हैं। भगवती चरण वर्मा, भूले बिसरे चित्र, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इनका ये वाला उपन्यास, उसको याद रखिए आप, जिस पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। इसके अलावा इसने अन्य उपन्यास भी लिखे हैं, तो उनको भी आप एक बार जरूर याद रखें। देखिए उपन्यास से संबंधित बहुत सारे प्रश्न यहाँ पर आपको रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से उपन्यास विधा से ही है, तो यहाँ पर लिखा है अमृतलाल नागर की रचना कौन सी है? तो अमृतलाल नागर की रचना जो रही है यहाँ पर यह है मानस का हंस, ये आप सब लोग जानते ही हैं। वैशाली की नगरवधु मैंने अभी आपको बता दिया चतुरसेन शास्त्री का है। साकेत जो है ये उपन्यास नहीं है, जबकि ये जो आपकी मैथिली शरण गुप्त की एक महाकाव्यात्मक या जिसको हम प्रबंधात्मक कृति कहते हैं, जो उर्मिला को केंद्र में बना करके लिखी गई है। झूठा सच ये यशपाल का उपन्यास रहा है, जो देश विभाजन पर आधारित उपन्यास माना जाता है। तो उपन्यास शीर्षक, सॉरी, उपन्यास विधा से ही यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट प्रश्न भी उपन्यासों से ही रहा, तो ये है आपका बंटी। आपका बंटी उपन्यास मन्नू भंडारी का बाल मनोविज्ञान को चित्रित करने वाला उपन्यास है, देखना, ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है। मोहन राकेश पैर तले जमीन इसका अधूरा नाटक है, वो आपने याद रखना है। नाटककार के रूप में इनको ज़्यादा प्रसिद्धि मिली है, तो ये चीज़ भी आप साथ साथ में याद रखें। एंड दूसरी चीज़ आपको इन्होंने उपन्यास भी लिखे थे, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। जैनेन्द्र, जैनेन्द्र के परख, सुनीता, त्याग, त्यागपत्र, कल्याण वगैरह वगैरह, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं, इनके कुछ एक उपन्यास रहे हैं, ठीक है। फिर जैनेन्द्र के बाद आपका राजेंद्र यादव है, राजेंद्र यादव और मन्नू भंडारी जो रही, इन्होंने मिलके कुछ उपन्यास भी लिखे थे, ठीक है। एक लिखा था इन्होंने, है ना, एक इंच मुस्कान, उसको भी कई बार पूछा जाता है, तो वो भी आपने थोड़ा सा ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जालपा किस प्रसिद्ध उपन्यास की पात्र है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि ये गबन की पात्र रही है, ठीक है। जालपा जो है ये कई बार गबन से पूछा जाता है कि इसकी विषय वस्तु क्या है, तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि गबन की जो विषय वस्तु रही है वो स्त्री की आभूषण प्रियता, जो मध्यवर्गीय स्त्री रही उनकी आभूषण प्रियता को लेकर के इसने ये वाला उपन्यास लिखा था, जिसके चलते जो है वो गबन या घोटाला करने के लिए मजबूर हो जाता है, ठीक है, इसको आपने याद रखना है। इसका जो उर्दू नाम रहा है किशना, रंगभूमि चौगाने हस्ती, सेवा सदन बाजारे हुस्न के नाम से जाना जाता है, जबकि गोदान का कोई अन्य नाम नहीं रहा ये भी। लेकिन आपको इतना जरूर याद रखना है कि गोदान को क्या कहा जाता है, कृषक जीवन की त्रासदी इसको कहा गया है, महाकाव्यात्मक त्रासदी कहते हैं इसको, देखना, ये चीज़ भी आपको यहाँ ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, देखिए टेंडर दाता किस प्रकार का शब्द है? हम सब लोग जानते हैं जहां पर भी आपके दो भाषा से मिलकर एक शब्द बनता है तो उसको संकर शब्द कहा जाता है। तो सिंपल सी बात इसमें क्या हो जानी थी, संकर, ठीक है। उर्दू शब्द का क्या अर्थ है? <clears throat> देखिए उर्दू के बारे में हमने शुरुआत में ही पढ़ा था, जब हम हिंदी के विकासक्रम के बारे में बात करते हैं तो वहां पर जो उर्दू रहा ये शिविर, इसका मतलब होता है शिविर या छावनी। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि उर्दू को क्या कहा जाता है, शाही शिविर या खेमा भी इसको कहते हैं। तो खेमे की भाषा भी किसको कहा जाता है, उर्दू को कहा जाता है। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। तो काव्य में सौंदर्य पैदा करने वाली विशेष पद्धति ही रीति है, किस आचार्य ने यह चीज कही थी? तो देखिए रीति से संबंधित जो भी चीज कही है यह आचार्य वामन ने कहा है। तो वामन रीति संप्रदाय के प्रवर्तक रहे हैं। इसने कहा था रीतिरात्मा काव्यस्य, तो काव्य की आत्मा सबसे पहले रीति को किसने माना था? ये वामन ने ही माना था। न सिर्फ रीति को ही बल्कि काव्य की आत्मा का प्रश्न भी सबसे पहले वामन ने ही उठाया था। ये चीज भी आपको याद रखनी है। देखना काव्यालंकार सूत्र इसकी रचना रही है एंड सबसे पहले काव्य की आत्मा का प्रश्न किसने उठाया? आचार्य वामन ने उठाया। अगर शरीर की बात करें तो वो दंडी ने किया था। ये चीज भी आपको यहाँ ध्यान रखनी है। ओके, शरीरम तावदिष्टात व्यवच्छिन्ना पदावली, इसी तरीके से उसने कहा था। देखना आचार्य दंडी ने। मम्मट की काव्यालंकार सूत्र है और सॉरी मम्मट का जो ये ग्रंथ है वो काव्य प्रकाश रहा, भरत मुनि का नाट्यशास्त्र रहा, भामा का जो है काव्यालंकार रचना रही है। भामा यहाँ पर क्या रहे हैं? भामा रहे आपके अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक, भरत मुनि जो है वो रस संप्रदाय के प्रवर्तक रहे हैं, मम्मट जो है किसी भी संप्रदाय में ऐसे दीक्षित नहीं रहे, इसने किसी का प्रवर्तन नहीं किया। ये चीज़ याद रखने लायक है। ये मतलब भारतीय काव्यशास्त्र के कुछ एक प्रश्न जो हैं ये भी आपको थोड़ा बहुत याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया है, देखिए रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम किसने दिया है। पहली चीज़ तो ये है कि यहाँ पर जो श्रृंगार है वो गलत है, श्रृंगार इस तरीके से लिखा जाएगा और ये वर्तनी जो है ये फ़ोन की वजह से ही हो रहा है, ऐसा नहीं होगा। हालांकि ये शायद मैंने आपको पहले ही बता दिया कि श्रृंगार जो है वो इस तरीके से लिखा जाएगा, ना कि इस तरीके से, ठीक है। तो श्रृंगार को आपने पहले ठीक कर लेना है क्योंकि ये वाला प्रश्न आपको बार बार पूछा जाता रहता है। देखिए अगर यहाँ पर ऐसा प्रश्न पूछा गया होता कि रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम किसने सुझाया, सुझाव जो है वो दिया था आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, जबकि यहाँ पर देने की बात की कि ये नाम किसने दिया था, तो ये नाम दिया था विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। तो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने ही रीतिकाल को तीन धाराओं में विभक्त किया, रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीति मुक्त काव्य धारा में। हिंदी साहित्य का अतीत में इसने ये बातें कही हैं, इनका एक जो इतिहास ग्रंथ रहा है उसको भी आपने यहाँ पर याद रखना है। रामदहिन मिश्र ये एक व्याकरण लेखक रहे हैं, इन्होंने हिंदी प्रवेशिका शीर्षक से व्याकरण ग्रंथ लिखा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, इन्होंने जो आदिकाल के ऊपर आदिकाल का विशद विश्लेषण किया था, हिंदी साहित्य का आदिकाल लिखकर। हालांकि इसके साथ ही साथ इन्होंने हिंदी साहित्य की भूमिका लिखी थी और साथ ही साथ हिंदी जो साहित्य का उद्भव और विकास इस शीर्षक से भी इन्होंने लिखा था, ठीक है। मिश्र बंधु आते हैं यहाँ पर, मिश्र बंधु विनोद रही और साथ ही साथ हिंदी नवरत्न शीर्षक से भी इन्होंने रचना लिखी है, है ना। तो मिश्र बंधुओं ने इसको क्या नाम दिया था, अलंकृत काल नाम दिया था। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने जो है इसको कोई ऐसे विशेष नाम अन्य नहीं मिलता इसके बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है प्रसिद्ध कविता से, मतलब जो रचना रही है, तो यहाँ पर बाल विधवा और श्रीधर पाठक की रचना रही है। देखिए जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध कविताएं रही हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है। तो मतलब जो भी आपके महत्वपूर्ण राइटर्स हैं, चाहे वो आधुनिक काल के हैं, चाहे फिर वो आपके समकालीन कविता के हैं, उनकी कुछ एक जो महत्वपूर्ण कविताएं हैं वो आपको जरूर याद रखनी है। जैसे निराला की जो प्रसिद्ध कविता है देखना, जूही की कली, सरोज स्मृति, है ना, राम की शक्ति पूजा, इनके बारे में डेफिनेटली प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इनको आपने एक बार जरूर याद रखना है। जैसे इसकी भिक्षुक कविता रही है, बादल राग रही है, उनको भी आप याद रखें। हरिऔध की, हरिऔध की कोई इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें चाहिए इसकी एक इंपॉर्टेंट कविता है देखना, उसको आपने याद रखना है। मैथिली शरण गुप्त से आपको पूछे जा सकते हैं प्रश्न। मैथिली शरण गुप्त के सबसे ज़्यादा जो इसको प्रसिद्धि मिली प्रबंधात्मक काव्य में, है ना, सबसे ज़्यादा हिंदी में प्रबंध काव्य अगर किसी ने लिखे हैं तो वो मैथिली शरण गुप्त ही रहे हैं। और ये जो यहाँ से आपको प्रश्न इस तरीके से भी ये वाला प्रश्न पूछा जा सकता है, देखिए विकल्प आपको ये चारों ही होंगे, लेकिन इसमें जो प्रश्न पूछा जा सकता है इस तरीके से कि इन चार कवियों में से कौन से कवि ऐसे जन रहे जो रीतिकाल के, सॉरी, जो आपके द्विवेदी युग में नहीं आते हैं। तो यहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ये छायावादी हैं, नीचे के जो तीनों हैं ये कैसे रहेंगे हमारे, द्विवेदी युगीन रहेंगे। श्रीधर पाठक जो है ये स्वच्छंदतावाद के प्रथम कवि रहे हैं, ठीक है। हरिऔध को क्या कहा जाता है, कवि सम्राट कहा जाता है और साथ ही साथ आधुनिक युग का सूरदास भी कहा जाता है। मैथिली शरणगुप्त आधुनिक युग का तुलसीदास एंड साथ ही साथ ये प्रबंध काव्य के लिए जाने जाते हैं। ये चीज़ भी इनके बारे में याद रखनी है इनके बारे में। और सामंजस्यवादी कवि इनको कहा जाता है, ठीक है, ये चीज़ भी याद रखनी है। मधुप उपनाम से इन्होंने लिखा, रसिकेंद्र उपनाम से भी इन्होंने लिखा है। अब किस भाषा में किस नाम से लिखा, ये चीज़ आपको कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बतानी है। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। सहमति हिंदी पारिभाषिक शब्द का अंग्रेजी पारिभाषिक शब्द यहाँ पर चुनने को कहा गया है। देखिए सहमति का कंक्यूरेंस, ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। हालांकि अब इस तरीके के प्रश्न आपको नहीं पूछे जाते हैं, ये प्रश्न बहुत पहले का है, आई थिंक 2017 का है, तो आपको ऐसे प्रश्न यहाँ पर नहीं पूछे जाएंगे। अब अब आपको डायरेक्ट दूसरे लिटरेचर से संबंधित प्रश्न ज़्यादातर पूछे जाते हैं। एक बार फिर यहाँ पर व्याकरण से संबंधित आपको नेक्स्ट प्रश्न रखा गया है कि समुद्र की जो आग है उसके लिए परिभाषित शब्द चुनिए। तो समुद्र की आग को हम सब लोग कहते हैं, इसको बड़वानल के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बड़वानल एंड दावानल जो है ये जंगल में लगने वाली आग है। जठराग्नि मतलब जो पेट की आग होती है उसको हम क्या कहते हैं, जठराग्नि कहते हैं। ये वाला प्रश्न भी बार बार पूछा जाता रहता है, इसको आपने याद रखना है। पावक जो है ऑलरेडी आग ही हो गया। रक्त कमल का पर्याय कौन सा शब्द है? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, कुकंद, रक्त कमल, ये भी आपको ध्यान रखना है। व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने प्रकार होते हैं? तो व्युत्पत्ति के आधार पर आपको सिंपली तीन याद रखने हैं। व्युत्पत्ति को हम रचना के आधार पर भी कहते हैं, देखना। एक होता है उत्पत्ति, उत्पत्ति के आधार पर चार, लेकिन कुछ विद्वानों ने पांच भी माने हैं, जैसे तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। कुछ जो है इसमें संकर शब्द को भी जोड़ लेते हैं कि संकर शब्द भी जो है वो उत्पत्ति के आधार पर आते हैं, लेकिन सर्वमान्य मतानुसार आपको चार ही याद रखने हैं, देशज, विदेशज, तत्सम और तद्भव, ठीक है। एंड दूसरी चीज आती है व्युत्पत्ति। व्युत्पत्ति का मतलब हुआ रचना के आधार पर, तो इसमें तीन, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़, ठीक है। ये चीज भी आपको यहाँ ध्यान रखनी है। ओके, तो पूछे जाते हैं, देखना जो आपके शब्द भेद हैं, शब्द विचार वाला जो चैप्टर है उसको आप एक बार जरूर देखें, वहां से भी आपको डेफिनेटली प्रश्न रहते ही रहते हैं, चाहे वो पर्यायवाची हो, चाहे वो विपरीतार्थक हो, या फिर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हो, ऐसा प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर मुहावरों से संबंधित पूछा गया है। देखिए, पल के पावड़े बिछाना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो देखिए इसका आंखों से आंसू बहाना नहीं होगा, पलक झपकाना भी नहीं होगा। मतलब मुहावरों में आपने एक चीज़ देखी होगी, दो विकल्प तो आपको ऐसे होते हैं कि जो बिल्कुल बेकार में दिए होते हैं वो होंगे ही नहीं, एक दो में थोड़ा बहुत सस्पेंस रहता है, तो वो चीज़ आपको ठीक करनी है। तो मतलब व्याकरण का ये जो पोर्शन है देखना, चाहे वो आपके लिए ये पर्यायवाची हों, विपरीतार्थक हों, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हों, उपसर्ग हों, प्रत्यय हों, इनको आपने सिंपली क्या है मतलब खुद से ही इनको याद रख सकते हैं आप, नहीं तो इनके बारे में जैसे मुहावरे लोकोक्तियाँ ज़्यादा आपको बताई नहीं जा सकती कि आप ऐसे पढ़िए। तो सिंपली आप इनको लगातार रीड करते रहेंगे, है ना, प्रैक्टिस में लाते रहेंगे, तो डेफिनेटली आपको याद हो जाएंगे और व्याकरण हमेशा जो है इस तरीके से आपको याद रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुंच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। ये वाली पंक्तियाँ देखना बहुत ही प्रसिद्ध पंक्तियाँ आपने स्कूल में पढ़ी होगी बचपन में। तो ये जयशंकर प्रसाद की पंक्तियाँ। पहले पहले तो आपको ये याद रखना है कि किसकी पंक्तियाँ, किसके रचना की ये पंक्तियाँ हैं। तो जयशंकर प्रसाद की रचना रहती है। चंद्रगुप्ता इनका नाटक है देखना, है ना, इसको इसको आप याद रखिए कार्नेलिया के गीत से, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये ध्यान रखना है। जितनी भी यहाँ पर रचनाएं हैं ये समस्त रचनाएं क्या हैं, नाटक हैं इनके, ठीक है, इनको आपने ध्यान रखना है। ध्रुव स्वामिनी भी रहा, ध्रुव स्वामिनी बहुत ही इंपॉर्टेंट नाटक रहा देखना जयशंकर प्रसाद का, 1933 का ये रहा, आखिरी इनका माना जाता है इसको, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखें। स्कंदगुप्त भी, जिसमें कुमार गुप्त के विलासी साम्राज्य का चित्रण किया गया है, ये चीज़ भी हो सकती है आपको पूछी जाए। नेक्स्ट आता है, महादेवी वर्मा ने किस पत्रिका का अवैतनिक संपादन किया था? तो इसने चांद पत्रिका का जो अवैतनिक संपादन किया था। अन्य जो पत्रिकाएं रही हैं देखना बहुत ही आ, सिंपल सी पत्रिकाएं हैं, इनके बारे में आप खुद से याद रखें। हंस के संपादक कौन रहे, शारदा कौन रहा, सरस्वती के, है ना, आसान सी है ये, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आज का आखिरी प्रश्न, राम की शक्ति पूजा किस विधा की रचना है? तो देखिए राम की शक्ति पूजा ये आपको याद रखना है कि आपकी कविता है ये, ठीक है। और ये किस प्रकार की कविता है, आपको याद रखना है कि ये लंबी कविता है, ठीक है। आधुनिक युग की सबसे लंबी कविता माना जाता है इसको, मतलब श्रेष्ठ, सबसे नहीं श्रेष्ठ लंबी कविता किसको माना जाता है, राम की शक्ति पूजा को माना जाता है। और ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना रही है। कृतिवासी रामायण, जो बांग्ला की कृतिवासी रामायण है देखना, उसको आधार बनाकर इसको लिखा गया है। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। तो ये थे आज के 30 प्रश्न। I hope कि आपने इन 30 प्रश्नों से कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर नई सीखी होंगी और आपको थोड़ा सा और ज़्यादा आइडिया हो गया होगा कि किस तरीके के प्रश्न जो हैं वो लगातार यहाँ पर इन प्रश्नों में, इन पेपर्स में पूछे जाते हैं। तो एल टी टेट कोई ज़्यादा मुश्किल पेपर नहीं है, बहुत ही सिंपल और सामान्य से प्रश्न बोले तो बेसिक क्वेश्चंस आपको यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो इन्हीं चीज़ों को आपने याद रखना है, ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत अभी फ़िलहाल आपको नहीं है। वो काम होगा जब आपका एल टी के साथ साथ जो आपका बाद में एल टी कमीशन की ओर आप जाएंगे, वहाँ पर आपको थोड़ा सा डीपली पढ़ने की ज़रूरत हो सकती है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी आगे के 30 प्रश्नों के साथ। तब तक आप बने रहिए Hindi sahitya warta के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।